News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa. नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं, कल दीपावली का पर्व बड़े ही धूमधाम से पूरे प्रदेश में मनाया गया। आम जनता ने अब बड़े ही धूमधाम से इस पर्व को मनाया। हमेशा की तरह जिस तरीके से दीपावली का पर्व मनाया जाता था, कोरोना के चलते वो जो उत्साह था उसमें कमी देखी गई, लेकिन फिर से जब चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं तो फिर से जो पर्व हैं, जो त्यौहार है, उनको अच्छे से मनाया जा रहा है। दीपावली भी इसी तरीके से मनाई गई, जमकर आतिशबाजियां हुई और इस दौरान दो चीज़ें जो निकल कर सामने आई वो ये है कि ज़्यादा आतिशबाजियों के कारण प्रदूषण प्रभावित हुआ, Madhya Pradesh में प्रदूषण बढ़ा और दूसरी तरफ आतिशबाजी के कारण कई जगहों से आग लगने की खबर भी सामने आई। Madhya Pradesh के अलग अलग जिलों से, ग्वालियर से भी एक जूता फैक्ट्री गोदाम में आग लगने की खबर आई, जहां पर वो आग काफ़ी भीषण थी और वो दो मंजिले को ढहाना पड़ा। ऐसी तमाम खबरें सामने आई। राजधानी में जमकर आतिशबाजी हुई और इस चक्कर में राजधानी के कई इलाकों में आग लगने की घटनाएं हुई हैं। लगभग सत्रह घटनाओं की सूचना मिली है। इसमें दुकान, मकान, वाहनों में आग लगने की घटनाएं सामने आई हैं। अक्सर होता है कि जब भी पटाखे जलाते हैं तो उत्साह में ध्यान नहीं रहता है कि हमें आसपास की चीज़ों का भी ध्यान रखकर पटाखे फोड़ने चाहिए, बहुत ज़रूरी है। और इसी लापरवाही के कारण इस तरह की घटनाएं सामने आती हैं। प्रशासन द्वारा पटाखे जलाने की अनुमति आठ से दस की दी गई थी, ग्रीन पटाखे फोड़ने की अनुमति दी गई थी, लेकिन देखा गया कि दस बजे के बाद भी लगातार पटाखे फोड़े जा रहे थे, जिसके बाद इस तरह की घटनाएं सामने आई हैं। तो उत्साह ठीक है, त्योहार मनाना चाहिए, पर इस बीच सावधानी भी बहुत ज़रूरी है। बढ़ते हैं हमारी दूसरी खबर की ओर। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का केदारनाथ दौरा और इस दौरान सुबह आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण हुआ, जिसमें Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा उज्जैन से वर्चुअली इस कार्यक्रम में जुड़े। दोनों ने महाकाल की पूजा अर्चना भी की और इस दौरान कई अन्य नेता भी उनके साथ मौजूद रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ में उन्होंने आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण किया। प्रदेश के 122 शिव मंदिर परिसरों में मंत्रियों, संगठन के पदाधिकारियों की मौजूदगी में केदारनाथ के कार्यक्रम का लाइव प्रसारण हुआ। आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का उद्घाटन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विधिवत पूजा अर्चना की और केदारनाथ धाम की परिक्रमा की। वह आज केदारनाथ में हैं और इस दौरान पीएम करोड़ों रुपए की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी उन्होंने किया। यह स्थान साल 2013 में आई प्राकृतिक आपदा के बाद पूरी तरीके से टूट गया था, लेकिन अब फिर से बनकर खड़ा हो गया है और शंकराचार्य की प्रतिमा से जुड़े कई तथ्य भी वहां पर जानने को मिले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दौरान वहां पर पहुंचे, दौरे पर हैं वह केदारनाथ के, और कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया, जिस पर LIVE प्रसारण प्रदेश के तमाम जिलों में LIVE प्रसारण भी हुआ। बढ़ते हैं हमारी तीसरी खबर की ओर। Madhya Pradesh सरकार पेट्रोल और डीजल में लोगों को राहत दे चुकी है। चार चार प्रतिशत वैट घटाया गया है और अब इसके बाद विमानन कंपनियों को भी प्रदेश सरकार बड़ी राहत देने जा रही है। भोपाल और इंदौर में एविएशन टाइबन फ्यूल एटीएफ यानी विमान ईंधन पर वैट 25 से घटाकर 4 प्रतिशत करने की तैयारी है। विमानन विभाग ने इसका प्रस्ताव वित्त विभाग को भेजा है और ये संभावना है कि अगले सप्ताह तक इसके आदेश भी जारी हो जाएंगे। Madhya Pradesh में भोपाल और इंदौर को छोड़कर अन्य शहरों के हवाई अड्डों पर एटीएफ भरवाने पर चार प्रतिशत वैट लगता है और Madhya Pradesh में प्रति सप्ताह हर सप्ताह पाँच सौ अट्ठासी फ्लाइट होती हैं। तो Madhya Pradesh सरकार इस वैट को घटाने पर विचार कर रही है। जानकारी के मुताबिक केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने Madhya Pradesh में अधिक उड़ानें शुरू करने और राज्य में हवाई संपर्क में सुधार के लिए विमानन ईंधन पर वैट की कमी करने की मांग राज्य सरकार से की थी और अब उस मांग पर अमल होता दिखाई दे रहा है। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया की मांग पर प्रदेश सरकार विचार कर रही है और संभावना है कि अगले हफ्ते तक इसका आदेश भी जारी हो जाएगा। बढ़ते हमारी चौथी और आखिरी खबर की ओर, जो कि मौसम से जुड़ी हुई है। मौसम में बदलाव फिर से देखा जा रहा है, तापमान जो है गिरता जा रहा है और Madhya Pradesh में ठंडी बढ़ती जा रही है। अभी तक भोपाल में ठंड पड़ने लगी है और जो पारा है वो 14 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। इस बीच मौसम विभाग की माने तो एक और दो नवंबर सबसे ज्यादा ठंड रातें रिकॉर्ड की गई हैं Madhya Pradesh में और न्यूनतम तापमान बारह दशमलव चार डिग्री तक रहा। मौसम विभाग की माने तो अगले 24 घंटे में एक बार फिर से मौसम बदल सकता है और जिसके बाद रात के साथ साथ दिन में भी तापमान में भारी गिरावट हो सकती है और अगले 24 घंटे के बाद से Madhya Pradesh में ठंड और बढ़ सकती है। प्रदेश की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.